गाइस, हमारी grammar और vocabulary चाहे कितनी भी अच्छी हो, पर अगर हमारी pronunciation ऑन स्पॉट नहीं है, हमारा शब्दों का जो उच्चारण है वो अनक्लियर है, एक्यूरेट नहीं है, हमें खुद से डर लगता है कि जो शब्द मैं बोल रहा हूँ क्या इसकी Pronunciation सही है या गलत है। जब तक ऐसा होता रहेगा ना, तो चाहे हम कितनी भी मेहनत कर लें grammar और vocabulary इंप्रूव करने में, जो रिस्पेक्ट हमारी इंग्लिश डिज़र्व करती है ना, हमारी मेहनत जो रिस्पेक्ट डिज़र्व करती है, वो उसे कभी नहीं मिल पाएगी। क्योंकि किसी ने बहुत ही सही कहा है कि pronunciation is the heart and soul of the language. लोग आपको इस बात से नहीं जज करते कि आप कितने एडवांस्ड grammar के सेंटेंसेस बोल रहे हैं या लिख रहे हैं या कितने high end vocabulary words use कर रहे हैं इंग्लिश में बात करते टाइम। वो हमें जज करते हैं हमारे इंग्लिश बोलने के तरीके से, हमारी Pronunciation से। इसीलिए आज के वीडियो में हम सिर्फ Pronunciation के बारे में बात करेंगे। And there are two areas I would like to throw some light on. Number one, why exactly our pronunciation sucks? दिक्कत क्या है हमारी Pronunciation के साथ, क्यों नहीं ये ठीक से हम words को pronounce कर पाते? And number two, I would like to cover the right pronunciation of 25 most commonly mispronounced words. पर उससे पहले मेरी माफ़ी स्वीकार करें for such a long gap. I know I was very much preoccupied with this, you know, Train the Trainer program, but since everything is so well managed now, I think I will be able to afford more time to create videos for you. तो आपने मेरा वेट किया लेसन के लिए, उसके लिए शुक्रिया। अब से मैं रेगुलर रहूँगी। तो गाइस, क्वेश्चन आता है पहला ये कि Pronunciation में प्रॉब्लम क्या है। देखिए, ध्यान से समझिएगा कि लैंग्वेज दो तरह से बोली जाती है, अलग-अलग भाषाएँ दो अलग-अलग तरहों से बोली जाती हैं। पहला होता है क्लोज्ड माउथ पोजीशन, मतलब जो हमारी हिंदी भाषा है ना, उसमें हमारे जो माउथ की मूवमेंट है वो बहुत ही ओपन होने की ज़रूरत नहीं है। हम मुंह को बहुत छोटा ओपन करके भी अपनी बात को कह सकते हैं, जैसे कहाँ गए थे, क्यों गए थे, कब गए थे। हमारा जो जॉ मूवमेंट है वो बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड है, हमारे जो लिप्स का मूवमेंट है वो भी बहुत रेस्ट्रिक्टेड है, हमें ऐसे नहीं बोलना पड़ता कहाँ गए थे। On the other hand, if we talk about English as a language, it is open, it has open mouth position. Open mouth position मतलब अगर हमें शब्दों का सही उच्चारण करना है, शब्दों को अच्छे से pronounce करना है, तो हमारे जो माउथ का, you know engagement है वो बहुत हाई होता है, हमारा जो माउथ है वो बहुत वाइड ओपन होता है। लिप्स की पोजीशन आपको एनालाइज करनी पड़ेगी नेटिव स्पीकर्स की जब वो इंग्लिश बोलते हैं उस टाइम आपको जॉ मूवमेंट को ध्यान रखना पड़ेगा। तो जो हम आज की वीडियो में 25 Words कवर करेंगे उसमें आप ध्यान रखें कि you know bring your whole focus on my mouth movement, on my lips movement so you could understand exactly कि words को कैसे सही साउंड प्रोड्यूस करना है। अगर हम मम्बल करेंगे, मुंह के अंदर ही शब्दों को बोलेंगे, तो शब्द की जो राइट Pronunciation होनी चाहिए वो प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी, क्योंकि English has open mouth position. तो मेरा नाम है विद्युषी और अगर आप हमारे पेड कोर्सेज के बारे में पता करना चाहते हैं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर आप ये पहली वीडियो देख रहे हैं और मेरे साथ पूरा Spoken English कोर्स अटेंड करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लिस्ट का पहला शब्द W H A T, which I have seen quite a lot of people mispronouncing as what. What is your name? Mm-hmm. देखो प्रॉब्लम क्या है, हमने पढ़ा है कि भाई आप इंग्लिश को हिंदी की तरह नहीं बोल सकते हो, मुंह बंद करके नहीं बोल सकते हो व्हाट, आपको मुंह को खोलना पड़ेगा साउंड्स को ठीक से प्रोड्यूस करने के लिए। तो इसमें लिप्स का मूवमेंट कैसे होगा, ऐसे व्हाट, व्हाट, ना कि व्हाट। तो ये डब्ल्यू एच ए जो साउंड प्रोड्यूस करेंगे वो होगा वी ए डब्ल्यू, व, व, what, and then T, it is a little sharpen up, you get to sharpen up the T sound a bit more here, so the pronunciation becomes what. What is your name? What is your name? Naki what is your name? Second word in the list is an uh, island nation, Maldives. मेरे को मालदीव्स जाना है। You rather pronounce it as Maldives. Maldives. दो सिलेबल्स हैं इस वर्ड को आप जब ब्रेक करोगे तो दो पार्ट में ब्रेक करोगे। पहला Syllable है मॉल और दूसरा है डीव्स, जिसमें जो स्ट्रेस आएगा वो पहले Syllable पर आएगा। पहले Syllable को आपको बोलना है मॉल और फिर डीव्स, Maldives, Maldives. However, if you look up in English dictionary, you will find that Maldives is also an acceptable pronunciation, but I prefer to speak it as Maldives. Have you ever been to Maldives? या आप कौन सी कंट्री घूमना पसंद करेंगे फ्यूचर में? तो Pronunciation क्या है? Maldives, Maldives. मुझे Maldives जाना है, वो Maldives गई थी। Third question, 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 yes, पर ये क्वेश्चन नहीं, ये है क्वेश्चन, क्वेश्चन। ट्विस्ट क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज में जब भी words T I O N से एंड होते हैं तो वो शन साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कम्युनिकेशन, Pronunciation, पर ये एक्सेप्शन है। यहाँ पर जो ये टी आई ओ एन है ये शन नहीं बल्कि चन साउंड प्रोड्यूस करेगा और जो पहला Syllable है वो पढ़ा जाएगा quest, question. I would like to ask you a question, ना कि question. Question. I would like to ask you a question. Question. Perfect.
Fourth word, itinerary. Itinerary क्या होती है? जब आप घूमने जाते हो तो आपका जो पूरा ट्रेवल प्लान होता है कि हम डे वन ये करेंगे, डे टू ये करेंगे, उस प्लान को आप बोलते हो ये। गलत Pronunciation है आइटनरी, और सही Pronunciation के लिए आपको ध्यान रखना है कि इसमें है आई, टिन, अ, फिर रेरी, रेरी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अब इसको बोलने की प्रैक्टिस करते हैं। आइटनरी, आइटनरी, ट्विस्ट होगी टंग थोड़ी सी। आइटनरी, आइटनरी। क्या आप मेरे को, अगर आप किसी ट्रैवल एजेंट को कॉल करते हैं तो आप उन्हें कहेंगे कि could you please send me the itinerary, could you please send me the itinerary, मतलब मेरे को पूरा प्लान भेज दो कि आप कहाँ कहाँ घुमाओगे और क्या चार्जेस होंगे, क्या प्लान है। So could you please send me the itinerary, ना कि itinerary. Itinerary, itinerary, very important word and you must know the right pronunciation of this word. Saloon. अब देखो इंग्लिश लैंग्वेज के साथ you know the major problem is the words are not pronounced as they are written. Why? ऐसा क्यों नहीं है? शब्द जैसा लिखा है हम उसे वैसा क्यों नहीं pronounce कर सकते? काश हम इस बात पर केस कर सकते इंग्लिश लैंग्वेज पर, but we don't have that liberty, so let's just rather learn the right pronunciation of this word. देखो स लून को सलून नहीं, बल्कि वो कह रहा है कि स अ को आप पढ़ो स, स, और लून को पढ़ो लॉन, सलॉन, सलॉन। अगर आप ऐसे क्लैप करते हो तो आपको वर्ड का जो रिदम है उसका सेंस भी थोड़ा थोड़ा पता चलेगा। सलॉन, सलॉन, ना कि saloon, salon, salon. You can do this activity with me, so you know you could remember these pronunciations forever. मुझे सलून छोड़ दो, सलून नहीं, salon, salon. I need to get to the salon, salon. Stress किस पर है? सेकेंड Syllable पर है। स को थोड़ा सा छोटा बोलना है और लॉन को थोड़ा खींच कर बोलना है। सलॉन। एक्सेलेंट। डाइवोर्स, उनका डाइवोर्स हो गया, but this is not how it is suppose to be pronounced. You pronounce it as divorce, divorce. दो पार्ट में डिवाइड किया वर्ड को and the stress will fall on the second syllable. तो आप कैसे बोलेंगे? डिवोर्स, डिवोर्स, ना कि डाइवोर्स, डिवोर्स। उसका डिवोर्स हुआ हुआ है, she is divorced, उसका डिवोर्स हुआ हुआ है, he is divorced. Excellent. Seventh, so when I was a kid, I used to pronounce this Italian chocolate brand as Ferrero Rocher. Mummy मेरे को Ferrero Rocher वाली chocolate खानी है. I hope you do not pronounce it that badly. <laughs> So the right pronunciation is Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher. तो देखने में लग सकता है कि ये फरीरो हो, पर सही Pronunciation है Ferrero Rocher. It is an Italian chocolate brand, okay? Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Let's speak it a couple of more times. Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Excellent. Eighth word, और यहाँ पर हम सीखेंगे एक नई ट्रिक। ट्रिक ये है कि जब भी एम और बी ये दो लेटर्स साथ में आएंगे तो अधिकतर 99% केसेस में बी साइलेंट मोड पर चला जाएगा और हम इसे नम्ब या क्लाइंब नहीं पर नम और क्लाइंब pronounce करेंगे। नम का मतलब होता है जब आपका हाथ या पैर सुन हो जाता है, you know, सो जाता है। My leg is numb, not numb but numb, numb. And then climb, no, climb, climb. अब ये बड़ा कॉन्ट्रडिक्टरी सा वर्ड है, इसकी Pronunciation हमारे पूरे इंडिया में सब अलग-अलग तरह से pronounce करते हैं। जो बहुत गलत Pronunciation है वो है व्हीकल, व्हीकल, व्हीकल। पर फैक्ट ये है कि एच साउंड बहुत डोमिनेंट नहीं है, ये बहुत ही स्लाइट, बहुत सटल साउंड है और इस एच साउंड को आप ए ई के साथ मिक्स करके बोलेंगे, ब्लेंड करके, ये अपनी अलग से अटेंशन नहीं ले पाएगा। तो सही Pronunciation बनेगी vehicle, vehicle. Could I park my vehicle here? Vehicle, vehicle and not vehicle. Vehicle बहुत ही वाहियात Pronunciation है, सही होनी चाहिए vehicle, vehicle. Forget. देखो फॉर क्या होती है, हमारी एक प्रीपोजिशन होती है, तो वहाँ से हमें आइडिया मिलता है कि ये वर्ड होना चाहिए फॉरगेट, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप इसको pronounce करेंगे फ, फॉरगेट, फॉरगेट, भूल जाओ इस बारे में, फॉरगेट अबाउट इट, उस बारे में भूल जाओ, फॉरगेट अबाउट दैट। और सेकंड फॉर्म फॉरगॉट, ना कि फॉरगॉट, फॉरगॉट। सो भूल जाओ इस बारे में, forget about it. Listen and repeat, forget about it. Excellent. Jalapeno, jalapeno ये क्या है? आप जो टॉपिंग्स डालते हैं ना अपने पिज्ज़ा पर, या फिर आप जब अपना सबवे बनवाते हैं तो उसमें वो टॉपिंग्स ऐड करते हैं ना, ये वाली, उसको लिखा जाता है जैलापिनो पर pronounce किया जाता है लपीनो। काफ़ी मिसलीडिंग है, क्यों जब जे से शुरू हुआ है तो ह से pronounce करना है, पर ये ऐसे ही pronounce होगा, we can not help it. The pronunciation is jalapeno, jalapeno, ह ल पी न्यो, jalapeno, jalapeno. Perfect. Salt, Salt, S A L को हम ब्रेक डाउन करके pronounce करेंगे सॉ, सॉल्ट, ना कि salt. Please pass me the salt, pass me the salt and not salt. R, mm-hmm. Hour, R is a wrong pronunciation. The correct, correct pronunciation is hour. मुझे एक घंटा लग जाएगा. It will take me an hour. It will take me an hour to get there. आप जैसे hour को pronounce करते हैं वैसे ही आप O U R को भी pronounce करते हैं। मतलब आप जब कहते हैं हमारा घर, तब भी आप कहेंगे our house, ना कि our house. Yes, I have to admit this. I had been mispronouncing this word throughout my life. There is a very fine difference, but this is how it is supposed to be. Hour, hour, same pronunciation for H O U R and O U R. Hour. 14th word. इस word का meaning होता है शायद, और इस word की trick ये है कि इसमें आप R letter को साइलेंट मोड पर डाल देते हैं और इस वर्ड को pronounce करेंगे perhaps, perhaps and not perhaps, perhaps, perhaps. Oh, this word, I really wanted to discuss this word with you guys. I don't know why, but you know, we do produce, we make up our own pronunciations here in India. पता नहीं ये कहाँ से आया कि हमने H E R E को hair बोलना pronounce कर दिया था. Come here, he is not here, पर hair तो बाल होते हैं ना. इस word की सही pronunciation है here, here, please come here. He is not here, ना कि hair. Hair बाल हैं. H E R E जो साउंड प्रोड्यूस करेगा वो होगा here. Please, could you please come here for a minute? Come here and not here. Please इस pronunciation को अच्छे से लिख लो, याद कर लो and stop pronouncing it as here. It is supposed to be here. और ये है एक फ्रूट का नेम और इस वर्ड को हम मिस प्रोनाउंस करते हैं पोमीग्रेनेट। पोमीग्रेनेट नहीं है। अगर कोई भी वर्ड इंग्लिश लैंग्वेज में ए टी ई से एंड होगा तो एट नहीं पर इट कहेंगे, इट। तो ये Pronunciation बन गई पोमीग्रेनेट, पोमीग्रेनेट, पोमीग्रेनेट। चॉकलेट नहीं चॉकलेट, पोमीग्रेनेट नहीं पोमीग्रेनेट, पोमीग्रेनेट। और इसकी अमेरिकन Pronunciation है पोमीग्रेनेट, पो, पोमीग्रेनेट। परफेक्ट। अब देखो ये वाला वर्ड, मेरी मीटिंग है, वो मीटिंग में जा रहा है, मीटिंग में नहीं जा रहा है, इसमें डबल ई, लॉन्ग ई का साउंड है, तो ये मीटिंग नहीं, ये है मीटिंग।
I have an important meeting to take care of. I have back to back meetings today. मेरी एक के बाद एक मीटिंग्स हैं, तो मीटिंग नहीं, meeting, meeting. Resume, resume, again one of the most contradictory pronunciations in English language. देखो रिज्यूम और रिज्यूमे दोनों ही सही हैं, डिपेंड करता है कि मीनिंग क्या है। रिज्यूम का मतलब होता है किसी चीज़ को फिर से शुरू करना, जैसे you may resume your classes from tomorrow onwards, आप कल से अपनी क्लासेस को फिर से शुरू कर सकते हैं, तो वहाँ पर रिज्यूम कहेंगे। पर अगर आप बात कर रहे हो उस एक डॉक्यूमेंट की जिसमें आपका बैकग्राउंड, क्वालिफिकेशन, आपके पर्सनल इंटरेस्ट, आपका पूरा बायोडेटा लिखा होता है जो आप जॉब के टाइम पर सबमिट करते हैं, अगर आप उस डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं तो सही Pronunciation होगी रेज्यूमे, रेज्यूमे, रेज्यूमे। स्ट्रेस आएगा मिडिल Syllable पर और Pronunciation बन जाएगी resume, resume and not resume, resume. री पर pronounce होगा रेह, रेज्यूमे। आपके पास डिओड्रेंट है क्या? आप कौन सा डिओड्रेंट यूज करते हो? डिओड्रेंट नहीं, डिओड्रेंट। अगेन ए एन टी है, अंट, डिओड्रेंट, डिओड्रेंट, डिओड्रेंट। परफेक्ट। अब देखो इलेक्ट्रीशियन, हम इसे कैसे गलत pronounce करते हैं? हम इस ट्री को ट्री बोल देते हैं, इलेक्ट्रीशियन, पर सही Pronunciation होनी चाहिए electrician, trician, electrician. Could you please call an electrician? Could you please call an electrician? ना कि electrician. Okay, 20 second. Stomach या stomach. Stomach नहीं, stomach, पेट। पेट को आप इंग्लिश में कहेंगे स्टमक, ना कि स्टोमैक या स्टोमच। स्टमक दो सिलेबल्स हैं, पहले Syllable पर स्ट्रेस आएगा, स्टमक। पहले Syllable को थोड़ा स्ट्रेस के साथ बोलना है, stomach. Perfect. Next, probably, probably. आहा, the right pronunciation should be probably, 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 probably. Perfect. उसका एडमिशन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हो गया है, या फिर आप ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी यूज करो, ऑक्सफोर्ड नहीं, Oxford, Oxford, F O R D will be pronounced as ford here, Oxford. And the last word. Okay, तो होता क्या है कि हमारे एम टी आई की वजह से, मदर टंग इन्फ्लुएंस की वजह से, अगर हम पंजाबी हैं या हम हरियाणा से बिलोंग करते हैं, तो काफ़ी बार ऐसा मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स इस वर्ड को pronounce करते हैं कोस्ट। इसका कोस्ट क्या है? आई टोक टू हिम, यहाँ पर जो ट्रिक है वो ये है कि आप इस ओ को ब्रेक डाउन करके ए डब्ल्यू बनाकर pronounce करोगे। कोस्ट नहीं, कॉस्ट, कॉस्ट। मैंने उससे बात करी, I talked to him, I talked to him. A को उठाओ और उसको ए डब्ल्यू बना दो। टॉक में आप टॉक नहीं, ए को उठाकर ए डब्ल्यू pronounce करेंगे तो सही Pronunciation होगी टॉक। और coast, cost, cost. You have to bring this W sound here. Cost. What is the cost of this product? ये था हमारे फ्री Spoken English कोर्स का चालीसवां दिन। अगर आपने कोई भी लेसन मिस किया है तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि हम Commonly mispronounced words की दूसरी सीरीज़ आपके लिए लेकर आएँ, please do leave a heart for us in the comment section because that tells us that you are liking what we do. And I'll see you in the next video very soon, within 3 days. Okay, I'll upload this the next video within 3 days, I promise. Till then, keep learning, keep growing. All the best.